अब ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स में हम लोग देख रहे हैं, इनको कंपेयर कर लेते हैं कि पैसिव ट्रांसपोर्ट और एक्टिव ट्रांसपोर्ट में डिफरेंस क्या है। तो बच्चों पैसिव ट्रांसपोर्ट में हमने देखा था कि सिंपल डिफ्यूजन भी हमने देखा, जहाँ पे कोई एनर्जी की ज़रूरत हमको देखने को नहीं मिली, है ना। यहाँ पे हाई कंसंट्रेशन से सारी, सारे मॉलिक्यूल जो है वो लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव होते हुए हमको देखने को मिले। दूसरा, हमने चैनल्स देखे जिनको हम लोगों ने पोरीन्स के नाम से जाना, कैरियर प्रोटीन हम लोगों ने इसको बोला। उसके through these molecules will be able to move, है ना, उसके थ्रू भी ये मूव कर पाते हैं। अब ये, ये जो चैनल्स हैं ये फ्रीली भी यहाँ पे अलाउ करते हैं, है ना। हर एक चैनल यहाँ पे अलग होता है। For specific thing a different kind of channel will be there. जैसे आपको यहाँ पे पार्टिकल्स के साइज जो है उनके बेसिस पे समझाया गया है कि उनका डिज़ाइन जो है वो अलग है, and this and the design which is there inside this porins also that is that also differs, है ना। तो देखिए यहाँ पर आपको ये ट्रायंगुलर, अ, मॉलिक्यूल्स देखने को मिल रहे हैं और वो यहाँ पे हाई कंसंट्रेशन से लो की तरफ यहाँ पे मूव कर रहे हैं। तो ये जब ये पोरिन्स के थ्रू हुआ, this will be called facilitated diffusion, है ना। मुझे लगता है यहाँ पे आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। वैसे ही यहाँ पे वन बाय वन भी मूवमेंट हो सकता है, यहाँ पे फ्रीली मूवमेंट भी हो सकता है इन पोरिन्स के थ्रू, इन, इन कैरियर प्रोटीन के थ्रू। लेकिन अगर एक्टिव ट्रांसपोर्ट की अगर बात करेंगे तो इन चैनल्स को ओपन करने के लिए या, अ, इनको अलाउ करने के लिए आपको यहाँ पे एनर्जी खर्च करना पड़ेगी, और एक्टिव ट्रांसपोर्ट ये तभी कहलाएगा जब आप यहाँ पे एनर्जी का इस्तेमाल करें। फिर देखते हैं वाटर पोटेंशियल की बात। तो वाटर पोटेंशियल है एक्चुअल में है क्या? तो वाटर पोटेंशियल जो है यहाँ पे, मतलब देखिए यहाँ पर पानी का मूवमेंट तो होगा और वो भी सेम वहीं पे लो कंसंट्रे-, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ होता है, लेकिन इसकी एक्चुअल डेफिनेशन क्या है? तो देखिए इसको हम लोग कुछ कैल-, इसका वाटर पोटेंशियल को कैलकुलेट कैसे करते हैं, वो ये हमारा फॉर्मूला है। त्रिशूल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। This is going to, uh, tell you about the potential. तो देखिए दिस त्रिशूल है ना, त्रिशूल से आप याद रखिएगा। तो पोटेंशियल, वाटर पोटेंशियल, uh, और यहाँ पे आपका, uh, या फिर बोले कि इसको प्रेशर, पी से, P is going to represent pressure over here, ये यहाँ पे प्रेशर को बता देगा, और S is going to represent solute over here, है ना। ये दोनों चीजें हमको देखने को मिली। तो अगर प्रेशर पोटेंशियल और सॉल्यूट पोटेंशियल दोनों को जोड़ दिया जाए तो वो क्या है, तो वो आपका वाटर पोटेंशियल है। तो वो क्या है, तो वो ये वाटर पोटेंशियल कहलाता है। अब देखिए इसकी जरूरत कहाँ पड़ेगी, कैसे होगा। वाटर पोटेंशियल जो है वो फ्री एनर्जी है वाटर की, है ना, मतलब कि वो अपने अंदर चीज़ों को कितना अलाव कर सकता है, आप उसको भी इसको समझ पाएँगे। ये वाटर पोटेंशियल जो है, इससे अभी आप और भी बहुत सारी नई चीज़ें समझेंगे कि इसका इस्तेमाल हम लोग एक्चुअल में कहाँ पर कर रहे हैं।
अभी देखिए सॉल्यूट पोटेंशियल की भी बात हम लोग यहाँ पे करेंगे और इसी सॉल्यूट कंसंट्रेशन को हम लोग यहाँ पे ऑस्मोटिक पोटेंशियल के नाम से जानेंगे, है ना। उसके बाद में हम प्रेशर पोटेंशियल की बात करेंगे, यही प्रेशर पोटेंशियल। तो ये आपका ये जो साइन है ये आपको क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये बताएगा पोटेंशियल के बारे में, है ना बच्चों। ये आपको याद रखनी है, physical pressure on the solution हम लोग इसकी बात करेंगे। उसके बाद में देखिए कि आ, यहाँ पे एक टर्गर प्रेशर हमको देखने को मिलेगा। टर्गर प्रेशर क्या है, देखिए आपने दो तरह के पौधे देखे होंगे, आ, जो चलिए उसको उसके बारे में भी हाल मैं आप ये आगे एग्जांपल देता हूँ, लेकिन अभी इसको हम लोग समझ लेते हैं कि टर्गर प्रेशर प्लांट्स में देखने को मिलता है। तो प्योर वाटर के लिए ये ज़ीरो होता है और प्लांट सेल में ये जो प्रेशर है ये वन एम पी ए होगा। अभी इसके बारे में आपको और ज़्यादा डिटेल में समझ में आ जाएगा। देखिए आगे एक क्वेश्चन ले लेते हैं। The water potential of pure water is, है ना, प्योर वाटर का वाटर पोटेंशियल कितना होगा? Option A more than one, option B zero, option C less than zero या option D more than zero but less than one. तो करेक्ट आंसर जो है वो है बी, वाटर पोटेंशियल जो है is the measure of potential energy in the water. Water potential depend upon the solute concentration. किसके ऊपर निर्भर करता है ये? Solute concentration in the water. As pure water does not possess any solute, pure पानी में कोई भी यहाँ पर सॉल्यूट होता ही नहीं है। So the water potential is zero, इसलिए उसका वाटर पोटेंशियल क्या हो गया है? जीरो, क्योंकि उसके अंदर कोई सॉल्यूट नहीं है प्योर वाटर में, तो उसका वाटर पोटेंशियल क्या हो गया? ऑफ प्योर वाटर जीरो हो गया, है ना। इसीलिए सही आंसर जो था वो है ऑप्शन बी, है ना। अब देखिए आगे हम लोग चलें और ऑस्मोसिस को समझें। अब यहाँ पे आपको ये ऑस्मोसिस बहुत सारे डिटेल में देखने को मिलेगा कि ऑस्मोसिस हो क्या रहा है। हमारे देखिए ये सारी चीज़ें जो हम पढ़ रहे हैं ये हमारी डे टू डे लाइफ में कहीं ना कहीं होती है, लेकिन हम इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते हैं। अगर आप इन टॉपिक्स के बारे में जान जाएंगे, आप जानने के बाद भी अब आप सोचेंगे हम लोग ये पढ़ क्यों रहे हैं, तो अगर आप इसको समझते हैं then you will be able to see this world in a unique way. आप इसको एक अलग तरह से चीज़ों को समझ पाएंगे, आप इन चीज़ों को समझ पाएंगे कि हमारे आसपास ये चीज़ें होती हैं लेकिन हम चीज़ों पर ध्यान नहीं देते हैं। ये होती कैसे है? इन टर्म्स के कारण, इन्हीं एक्टिविटीज़ के कारण बच्चों। देखिए तो अभी हम ऑस्मोसिस की बात कर लेते हैं। ये ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन लगभग एक ही है। यहाँ भी देखिए, यहाँ पर भी क्या हुआ है, ये भी प्रोसेस है जिसमें आपका मूवमेंट होगा मॉलिक्यूल्स का, सॉल्वेंट जो है वो पास होगा low concentration of the solution of high concentration. मतलब देखिए वो हो रहा है वही सेम चीज, लेकिन बस हो किसके रहा है, कैसे रहा है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा, है ना। ये ऑस्मोसिस होगा और लिक्विड का ऑस्मोसिस हम लोगों को देखने को मिलेगा। आपके घर में लगा हुआ आरओ, है ना, आपके घर में लगा हुआ आरओ, आरओ का मतलब, आरओ का फुल फॉर्म क्या है बच्चों, रिवर्स ऑस्मोसिस, उस आरओ का फुल फॉर्म ये है, रिवर्स ऑस्मोसिस। अब देखिए रिवर्स ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस में होता क्या है, तो ये है आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये क्या है? ये है आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और इसी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से पार्टिकल्स का मूवमेंट दूसरी तरफ होगा, है ना। लेकिन कैसे पार्टिकल, यहाँ पर हम देखेंगे कि पानी का मूवमेंट होगा, वाटर मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट होगा from high concentration to low concentration. देखिए, और ये भी कब तक होगा, जब तक दोनों तरफ कंडीशन जो है वो इक्वल नहीं हो जाती, इक्विलिब्रियम स्टेज नहीं आ जाती, ये तब तक वैसा ही चलता रहेगा, है ना। तो ये जो प्रोसेस है ये ऑस्मोसिस है, और यहाँ पर ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन या semi permeable membrane is going to play a very important role for this, है ना। अब देखिए ये आपकी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, यहाँ पर शुगर मॉलिक्यूल्स हम लोगों ने इस तरह से रखे हैं। ये आपके जो बड़े वाले मॉलिक्यूल्स हैं ये शुगर मॉलिक्यूल्स हैं, और ये छोटे जो ब्लू रंग से यहाँ पे दिखाए हुए हैं these are the water molecules over here, है ना। तो ये मेम्ब्रेन से पास होते हैं। देखिए दूसरी तरफ हमको यहाँ पे कंसंट्रेशन बढ़ता हुआ देखने को मिलता है, है ना। तो ये प्रोसेस जो है, जब भी पानी का मूवमेंट आपको किसी मेम्ब्रेन से होता हुआ देखने को मिले, है ना, तो ये जो है ये ऑस्मोसिस कहलाएगा। इसमें प्रेशर हम लोग अगर इस पर अप्लाई करते हैं तो ये मूवमेंट आपके अपोजिट साइड भी देखने को मिल सकता है। इसको हम एक बार पढ़ते हैं। ऑस्मोसिस एक ऐसी प्रोसेस है by which the molecule of a solvent pass from a solution of low concentration, है ना, मतलब ये कहां से मूव हो रहा है, फ्रॉम द लो कंसंट्रेशन। और, और डिफ्यूजन में हमने देखा था हाई से लो की तरफ, है ना, लेकिन यहाँ पे हम लोग आरओ में क्या देखेंगे कि भैया ये जो है ये लो से लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ मूव कर रहा है एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के। अगर आप इस पर एनर्जी अप्लाई नहीं करोगे तो पूरी तरह से ये भी पैसिव हो जाएगा और इक्विलिब्रियम स्टेज आने तक ये वैसा ही चलता चला जाएगा। ऑस्मोसिस के कुछ टाइप्स हैं। फर्स्ट टाइप इज एंडोऑस्मोसिस। देखो अब ये टर्म्स आपको हमेशा याद रखने वाली है। एंडोऑस्मोसिस, एंडो का मतलब होता है इनसाइड, है ना। एंडो का मतलब क्या है? एंडो का मतलब है इनसाइड, और ऑस्मोसिस का मतलब वही है मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स। तो मतलब क्या है कि अगर कोई सेल आपने पानी के अंदर रख दिया, ये देखिए मैंने यहाँ पे इस को समझाने के लिए आपको ये बताया है, इसको हम बताते हैं इसकी मदद से, और आपने इसको रख दिया है पानी के अंदर। तो देखिए बच्चों क्या हो रहा है यहाँ पर, ये है आपका H2O, है ना, वाटर यहाँ पे आपको सेल के आसपास देखने को मिला और ये आपका वो सेल हो गया, ये आपका सेल हो गया। अब देखिए हो क्या रहा है, यहाँ पर वाटर पोटेंशियल जो है वो ज़्यादा है। वाटर पोटेंशियल क्या है बच्चों यहाँ पे ज़्यादा है, अंदर क्या है वाटर पोटेंशियल कम है, है ना। वो जो ऊपर वाला एरो है वो वो ज़्यादा बता रहा है और नीचे वाला एरो जो है वो कम को बता रहा है। आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे वाटर पोटेंशियल जो है वो ज़्यादा है, अंदर पोटेंशियल कम है, इसीलिए water will move inside the cell, है ना। तब क्या है हमको देखने को मिलेगा कि वो अंदर की तरफ ये मूव करेगा, इसीलिए इस सेल का साइज जो है वो बढ़ जाएगा, है ना। कई बार हमको ऐसा भी देखने को मिलता है कि सेल जो है वो श्रिंक हो गया। कई बार ये भी आपको देखने को मिलेगा कि सेल जो है उसमें कोई चेंज नहीं आया, उसके लिए एक अलग टर्म हमको देखने को मिलेगी। तो लेकिन उससे पहले हम यहाँ देख रहे हैं कि सेल जो है उसके अंदर पानी का मूवमेंट हो रहा है, तो ये एंडोऑस्मोसिस कहलाएगा जब मूवमेंट जो है वो अंदर की तरफ हो, है ना। तो देखो कैसा सोल्यूशन है, हाइपोटोनिक सोल्यूशन। हाइपोटोनिक सोल्यूशन में जो आउटर कंडीशन जो होती है, है ना, आउटर कंडीशन जो है वो कैसी होगी, वहां पर वाटर पोटेंशियल जो है वो क्या होगा, वो ज़्यादा होगा। वाटर पोटेंशियल जो है हाइपोटोनिक कंडीशन में वो ज़्यादा होगा, मतलब बाहर कंसंट्रेशन जो है वो क्या आपको देखने को मिलेगा, ज़्यादा देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू इनसाइड। इसीलिए क्या होगा, देखिए ये आपको एग्जांपल मैंने पहले भी बताए थे, आपने अगर कुछ रेजिन्स वगैरह ये आपने कुछ किशमिश जो है वो पानी में गलाई रात को और सुबह आपने देखा कि आपकी बूढ़ी सी किशमिश जो है वो जवान अंगूर में बदल चुकी है, तो ये कैसे पॉसिबल हो पाया? This is possible because of endoosmosis. क्यों? देखिए पानी के बाहर, बाहर जो है वो पानी का कंसंट्रेशन जो है, पोटेंशियल जो है अभी हाल ज़्यादा है, तो इसीलिए पानी जो है वो अंदर की तरफ मूव कर गया और वो किशमिश आपकी अंगूर में बदल गई, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, ये इस तरह से मूवमेंट आपको अंदर की तरफ देखने को मिलेगा, इसीलिए एंडोऑस्मोसिस हमने इसको नाम दिया। अब देखिए इसमें एंडोऑस्मोसिस जो है वो कैसी एनर्जी का इस्तेमाल करेगा, वो इलेक्ट्रोकेमिकल एनर्जी का इस्तेमाल कर सकता है यहाँ पर, है ना। लेकिन यहाँ पे तो कोई इलेक्ट्रो एनर्जी, इलेक्ट्रोकेमिकल एनर्जी की ज़रूरत नहीं पड़ी, कहीं ना कहीं उसके सेल मेम्ब्रेन को ये एनर्जी अप्लाई करनी पड़ी। ये टेम्परेचर पे भी निर्भर करता है, है ना। दूसरा, वाटर जो है वो आपके सेल के अंदर जाता है, इसीलिए सेल का साइज वहां पे स्वेल अप हो जाएगा और हो सकता है वो डीप्लाज्मोलाइज्ड हो जाए। हाँ, आप उसको स्वेल अप बोले या डीप्लाज्मोलाइज्ड आप उसको बोल सकते हैं। इसका एग्जाम्पल रेजिन्स है, जो कि आप नॉर्मल पानी में रख दीजिए और उसके बाद में चेंज दीजिए। देखिए एक्सो का मतलब होता है आउटसाइड, मतलब क्या होगा, अब पानी जो है वो अंदर नहीं, अब वो बाहर की तरफ मूव करेगा। कैसे मूव करेगा? अगर आपने सेल को हाइपो हाइपरटोनिक कंडीशन में रख दिया है, हाइपोटोनिक सोल्यूशन में रख दिया है, तो अगर आप अंगूर को किसी नमक वाले पानी में रख दें तो उसमें क्या देखने को मिले आपको, इस तरह से चीज़ें देखने को मिलेगी। और ये कंडीशन जो है वो कैसी हो जाएगी, वो प्लाज्मोलाइज्ड हो जाएगी। क्या हो जाएगा यहाँ पे, वो प्लाज्मोलाइसिस हमको यहाँ पे देखने को, सॉरी प्लाज्मोलाइसिस जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात, ये जो सेल है वो कैसा हो जाएगा, वो हो जाएगा फ्लैसिड। वो क्या हो जाएगा, these cells are going to be, ये जो सिकुड़ जो गए हैं ना, वो श्रिंक जो हो गए, ये बोला हमने कि वो फ्लैसिड हो गए। देखिए ये यहाँ पर अंदर जो है इसका प्रोटोप्लाज्म जो है वो सिकुड़ने लगा है, क्योंकि अंदर जो है कंसंट्रेशन जो था वो काफ़ी ज़्यादा क्या था, ज़्यादा था, और बाहर कंसंट्रेशन कम था, है ना, बाहर कम था, अंदर ज़्यादा था। और यही तो हमको मालूम है, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ चीज़ें यहाँ पे मूव कर रही है, इसीलिए यहाँ पे आपके रेजिन जो है वो सिकुड़ गए, और इसीलिए हमने बोला कि वो कैसे बन गए, वो फ्लैसिड बन गए। क्यों बने? क्योंकि यहाँ पे हमको एक्सोऑस्मोसिस देखने को मिला। और एक्सोऑस्मोसिस कब देखने को मिलेगा? जब हम किसी सेल को हाइपरटोनिक कंडीशन में, हाइपरटोनिक सोल्यूशन में उसको रख देंगे। अब देखिए इसके एग्जाम्पल जो है कि अगर आपने रेजिन को सॉल्ट सोल्यूशन में डाल दिया है तो वो वहाँ पे श्रिंक हो जाएँगे या फिर वो सिकुड़ जाएँगे, है ना। अब देखिए आगे हम लोग इससे चलें और एक क्वेश्चन यहाँ पे ले लेते हैं। क्वेश्चन है आपका ऑस्मोसिस जो है is a type of osmosis actual में है क्या? तो osmosis option one imbibition of solution, option B diffusion of solvent, option C evaporation of water, या फिर option D diffusion of solute, है ना। तो सही आंसर जो है इसका वो है बी। ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस जो है वो यहाँ पे मूवमेंट है पानी का, किसके थ्रू? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू, है ना। किसके थ्रू है? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू है, जो कि हाई, जो कि डाउन द कंसंट्रेशन यहाँ पे मूव करता है। और इसमें आ, ये it is a type of diffusion of solvent not of the solute, है ना। मतलब सॉल्वेंट का मूवमेंट होगा, सॉल्यूट का नहीं, इसीलिए। और इम्बिबिशन क्या है? एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर है किसी भी सीड से, किसकी सरफेस जो है वो इसको यहाँ पे एब्जॉर्ब कर लेगी, और इसी के कारण आप बोल सकते हैं कि, और इवेपोरेशन क्या है? इवेपोरेशन जो है वो और अलग चीज़ है। Evaporation refers to the transition of the water into the vapour phase, और इसीलिए करेक्ट आंसर आपका क्या है? ऑप्शन बी, है ना। ये इसका सही आंसर था। अब इस टॉपिक को और आगे ले जाते हैं और हम समझते हैं प्लाज्मोलाइसिस के लिए बारे में। तो अब प्लाज्मोलाइसिस की बात कर लेते हैं बच्चों। अब ये प्लाज्मोलाइसिस है क्या, है ना, मतलब आप इसके टर्म से समझ पा रहे होंगे कि प्लाज्मा जो है उसका कहीं ना कहीं ब्रेकडाउन होने वाला है, है ना। तो वही क्या कहलाएगा, वही कहलाएगा आपका प्लाज्मोलाइसिस। तो इसी को हम अच्छे से समझते हैं। The process in which the water moves out, है ना, कहां से कहां पहुंचा, देखिए सेल के बाहर वो आ गया है। पानी कहां गया, सेल के बाहर, है ना। कैसे आया, उसकी सेल उसकी मेम्ब्रेन के थ्रू। ये हमको देखने को मिला किसी प्लांट में, और अगर प्लांट सेल श्रिंक हो जाए ऐसी कंडीशन को हम प्लाज्मोलाइसिस बोल सकते हैं, है ना। अभी हमने देखा था कि if you will place a raisin, not the raisin, अंगूर को अगर हम लोग रख दें तो वहां पर रेजिन का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा, वो सिकुड़ जाएगा, है ना, श्रिंक हो जाएगा सेल, तो इसीलिए वो प्लाज्मोलाइसिस हो गया, मतलब उसकी सेल मेम्ब्रेन का ब्रेकडाउन हमको देखने को मिला। देखिए कैसे हुआ ये लाइज्ड सेल, मतलब देखिए अगर आपने हाइपोटोनिक कंडीशन में किसी सेल को रखा है तो वहां पे क्या देखने को मिलेगा, इस, इस पिक्चर की मदद से you will be able to understand these three terms, है ना। आप सोल्यूशन के टाइप भी समझ जाएंगे और आप ये तीन टर्म्स फ्लैसिड, प्लाज्मोलाइज्ड और टर्जिड इनको भी समझ जाएंगे। These terms are very much important, है ना। देखिए क्या है ये, हम सबसे पहले हाइपोटोनिक कंडीशन की बात यहाँ पे कर लेते हैं। आप इसको याद कैसे रखेंगे, कंफ्यूजन हमेशा आपको हो सकता है हाइपोटोनिक, आइसोटोनिक और हाइपरटोनिक में, है ना। अब आप जब बोलते हैं हाइपर, है ना, तो हाइपर बोलने में क्या होता है, आपके मुंह से लगातार हवा जो है वो बाहर की तरफ जाती है, है ना। तो ये यहाँ पे देखिए ये सेल जो है क्या हो रहा है कि यहाँ पे बाहर की तरफ पानी जा रहा है और आपका सेल कैसा होता जा रहा है, आपका सेल यहाँ पे सिकुड़ रहा है, श्रिंक हो रहा है, है ना। तो ये प्लाज्मोलाइज्ड हो गया। एनिमल सेल को हम बोलेंगे कि वो श्रिवेड हो गया है और प्लांट सेल को बोलेंगे कि वो प्लाज्मोलाइज्ड हो गया है, है ना। जब वो सिकुड़ा तो हमने उसको कैसे सोल्यूशन में रखा था, हाइपरटोनिक। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर कोई प्लाज्मोलाइज्ड है तो वो कैसे हुआ, उसको आपने किसी हाइपरटोनिक सोल्यूशन में रखा होगा, है ना। अब देखिए आइसोटोनिक की बात में, आइसोटोनिक है ना, सेटिस्फेक्शन आपको इस नाम में सुनाई देखने को सुनाई दे सकता है, आपको फील हो सकता है, मतलब यहाँ पे कंडीशन जो है वो इक्वल होगी। कैसी कंडीशन है, इक्वल कंडीशन है, सेल के बाहर भी और सेल के अंदर भी दोनों तरफ ये कंडीशन जो है वो पूरी तरह से इक्वल है, है ना। तो देखिए पानी जितना बाहर जा रहा है उतना ही पानी अंदर आ रहा है, तो दो हुई ना दोनों तरफ इक्वल कंडीशन, इसीलिए ये सेल जो है यहाँ पे पूरी तरह से नॉर्मल रहेगा, है ना। वैसे ही अगर ये ऐसी कंडीशन है तो आपका सेल जो है वो पूरी तरह से क्या रहेगा, फ्लैसिड। ये आपको मैं और अच्छे से एक एग्जांपल दूंगा। तो प्लांट सेल को आपने क्या बोला कि ये पूरी तरह से फ्लैसिड है, यहाँ पे एनिमल सेल आपका नॉर्मल है। अगर आपने हाइपोटोनिक, हाइपो है ना, मुँह आपका फूल जाता है इसमें, तो हाइपो, है ना, तो मुँह फूला, तो यहाँ पे आपका जो सेल का जो साइज है that is also going to increase. तो देखिए यहाँ पे सेल जो है ये अंदर की तरफ इसमें पानी का मूवमेंट हुआ है यहाँ पे, और यहाँ पर भी पानी जो है वो अंदर की तरफ आया है, इसीलिए आपका सेल जो है, प्लांट सेल जो है वो कैसा हो जाएगा, टर्जिड हो जाएगा। प्लांट सेल क्या हो जाएगा आपका, टर्जिड हो जाएगा, है ना, और ये, ये लाइज्ड रहेगा। एनिमल सेल क्या रहेगा, लाइज्ड रहेगा। तो आपने क्या क्या समझ लिया यहाँ पे, हाइपोटोनिक क्या है, हाइपोटोनिक जिसमें पानी जो है वो अंदर की तरफ आएगा, मतलब हाइपोटोनिक कंडीशन में आपको एंडोऑस्मोसिस देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, एंडोऑस्मोसिस, है ना। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिला, एंडोऑस्मोसिस, है ना, मतलब पानी जो है वो अंदर की तरफ आया, इसलिए सेल का साइज बड़ा हो गया, ये हो गया टर्जिड, है ना। यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पर कोई चेंज नहीं आया, दोनों तरफ कंडीशन कैसी है, पूरी तरह से इक्वल है। और यहाँ पर जो कंडीशन है दिस इज कैसी condition, this is exo osmosis. Exo osmosis को अलग-अलग लिखा मैंने आपके लिए है कि एक्सो और इधर एंडो, है ना। एंडो का मतलब मैंने आपको बताया था कि अंदर की तरफ और एक्सो का मतलब बाहर की तरफ, तो वहां पे सेल श्रिंक हो जाता है। देखिए ये जो टर्जिड और फ्लैसिड, इसको याद रखने का एक तरीका और मैं आपको यहाँ पे एक एग्जांपल देता हूँ। आपने कुछ प्लांट्स को देखा होगा, वो प्लांट्स काफ़ी हेल्दी, काफ़ी हैप्पी आपको दिखाई देंगे अगर आप उनको लगातार पानी सप्लाई करते रहेंगे। If you will not give water to the plants, तो वो क्या होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा डल देखने को मिलेंगे, है ना। वो कैसे हो जाते हैं, डल, आपको मुरझाए हुए से दिखाई देंगे। तो ये मुरझाए हुए क्यों दिखाई दे रहे हैं, because the they are not getting sufficient water. मतलब उनके सेल कैसे होने लगे हैं, अब वो कैसे होने लगे हैं, वो प्लाज्मोलाइज्ड होने लगे हैं, है ना। उनको पानी मिल ही नहीं रहा है, उनके अंदर से पानी जो है वो इवेपोरेट होके बाहर पर्यावरण, आपके वातावरण में जा रहा है, है ना, आपके एटमॉस्फेयर में जा रहा है। लेकिन अगर उनके बाद आपने उनको पानी दिया, आपने सॉइल में पानी डाला, again they will look healthy, काफ़ी फ्रेश, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी अगर आपको पौधे आपके दिखाई दे रहे हैं, तो वो उनके सेल जो है वो कैसे हो चुके हैं, टर्जिड हो गए, है ना, आ, फूल चुके हैं। आपने एक सीटी ली, वो फूल गए, है ना। तो लेकिन उसके बाद में भी वो डीनेचर हो सकता है। लेकिन फ्लैसिड का मतलब क्या, फ्लैसिड का मतलब है कि जितना पानी आप डाल रहे हैं उतना इवेपोरेट होके ऊपर भी जा रहा है, और जितना ऊपर जा रहा है उतना वो फिर से अंदर ले रहा है, तो वो मतलब क्या है, वो सेल क्या होगा, फ्लैसिड हुआ। मुझे लगता है यहाँ पर ये टर्म आपकी क्लियर हुई, प्लाज्मोलाइसिस, प्लाज्मोलाइज्ड भी आपको समझ में आ गया है। अब हम टर्गर प्रेशर की बात यहाँ पे कर लेते हैं कि टर्गर प्रेशर क्या है। जब कोई सेल अगर उसको हमने हाइपोटोनिक कंडीशन में रख दिया है और उसमें पानी अंदर की तरफ चले जाए, जिसके कारण उसका प्रोटोप्लास्ट जो है वो बिल्ड, वो बिल्डअप हो जाए, उसमें हाइड्रोस्टैटिक फोर्स के कारण ये बिल्डअप हो जाएगा, और ये जो प्रेशर है वो अंदर से उसकी सेल वॉल पे, मान लो ये देखिए ये एक सेल है, है ना, इसमें क्या हुआ, पानी अंदर की तरफ आया। क्यों आया? क्योंकि यहाँ पे पोटेंशियल जो था वो ज़्यादा था, और यहाँ पे जो पोटेंशियल था वो क्या था, वो कम था, है ना। इसीलिए क्या हो रहा है, पानी जो है वो अंदर की तरफ आ रहा है। और हम बोलें कि ये कंडीशन क्या हो गई, ये कंडीशन बनी आपकी एंडो ऑस्मोसिस। एंडो, मैं आपको अलग-अलग लिख के बताता हूँ, एंडो ऑस्मोसिस, है ना। आपको ये कंडीशन आपको देखने को मिली यहाँ पर। तो पानी अंदर की तरफ आया, पानी जब अंदर की तरफ आया तो देखिए पानी सारा आ जाने के कारण ये वाली जो वॉल है, ये जो इसकी सेल वॉल है, सेल मेम्ब्रेन जो है, है ना, सेल वॉल या फिर सेल मेम्ब्रेन जो है, इस पे आपको देखने को मिलेगा कि वो जो लिक्विड है वो क्या करेगा, वो एक प्रेशर क्रिएट करेगा, वो इस पे प्रेशर डालेगा, अंदर से धक्का देगा ना वो, तो ये जो प्रेशर अंदर से उसने डाला है यही तो आपका टर्गर प्रेशर कहलाया, है ना। इससे पहले भी अभी हमने ये जो समझा था, एक पिक्चर जो हमने यहाँ पे देखा था, ये देखिए ये टर्जिड हुआ, है ना, टर्जिड हो गया, तो टर्जिड में ही तो टर्गर प्रेशर देखने को मिला, इसी में तो टर्गर प्रेशर हमको देखने को मिला कि जितना ज्यादा टर्जिड होगा उतना ज्यादा प्रेशर होगा। ये बात याद रखना है, जितना ज्यादा टर्जिड होगा उतना ज्यादा प्रेशर होगा, उसी को तो टर्जिड प्रेशर कहा जाएगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे समझा। अब आपको मुझे लगता है टर्गर प्रेशर जो है वो यहाँ पे समझ में आ रहा होगा। ये देखिए मैंने अभी आपको ये एग्जांपल दिया था, ये फुल्ली हेल्दी प्लांट आपको यहाँ पे दिखाया हुआ है, क्योंकि जितना पानी बाहर जा रहा है उतना पानी अंदर आ रहा है, है ना। और यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे वैक्यूल जो है वो श्रिंक होने लगा है, इसका जो सेप है वो मतलब पानी जो है इसकी बॉडी से वो इवेपोरेट हो रहा है, तो जितना पानी बाहर जा रहा है उतना अंदर आ नहीं पा रहा है। तो क्या होगा, इसके जो सेल्स हैं वो अंदर से एम्प्टी होने लगेंगे, प्लाज्मोलाइज्ड होने लगेंगे, और फिर इसी के कारण हम बोल सकते हैं कि ये सब पॉसिबल क्यों है, ये क्यों हेल्दी है, टर्गर प्रेशर है। ये क्यों डाउन है, टर्गर प्रेशर नहीं है। तो ये टर्गर प्रेशर बच्चों यहाँ पे क्लियर हुआ। अगर सेल टर्जिड है तो उसमें टर्गर प्रेशर है, और ये टर्गर प्रेशर कहाँ पे काम करता है, उस सेल की वॉल पे। टर्गर प्रेशर कहाँ काम करता है, उसी सेल की वॉल पे। ये तो नारा हो गया, है ना। टर्गर प्रेशर कहाँ काम करता है, उसी सेल की वॉल पे। तो देखिए अब उसके बाद में आता है डीपीडी। डीपीडी का मतलब होता है डिफ्यूजन प्रेशर डेफिक्ट, है ना, डिफ्यूजन प्रेशर डिफेक्ट। तो इसमें क्या होगा, इसको हम लोग सक्शन प्रेशर के नाम से भी जानते हैं। डीपीडी को हम सक्शन प्रेशर के नाम से भी जानते हैं, और ये सक्शन प्रेशर जो है वो बराबर होता है आपके ऑस्मोटिक प्रेशर और टर्गर प्रेशर एक दूसरे को माइनस करने के बराबर, है ना। एक दूसरे में से ऑस्मोटिक प्रेशर को अगर हमने टर्गर प्रेशर में से माइनस कर दिया तो हमारे सामने काय की वैल्यू निकल के आएगी, डीपीडी। डीपीडी क्या है, सक्शन प्रेशर, है ना। सक्शन प्रेशर, सक्शन प्रेशर जो है वो यहाँ पे क्रिएट होता है, और ये आपका डीपीटी था। अगले तरह का जो शॉर्ट डिस्टेंस Transport जो है वो है इम्बिबिशन। इसमें देखिए क्या होगा, आपने कई बार ऐसा देखा है कि आपने कोई चीज़ रात को भिगो के रखी है ना, मतलब आपने चने आ, या फिर किशमिश, है ना, इस तरह की जो दाल वगैरह कुछ लोग जो खाने के होते शौकीन होते हैं, जो स्प्राउट्स वगैरह खाते हैं, if they will if they will put that thing और कई तरह के नट्स जो है, if you will put it into the water, then what you will get to know, आपको अगले दिन you will get to see this thing कि उनका जो साइज है, the size of the nut, the size of these things are going to increase, है ना। और ये कैसे हुआ है, उसकी सेल मेम्ब्रेन ने, उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन ने उसको एब्जॉर्ब किया होगा, है ना। तो यहाँ पे एब्जॉर्प्शन आपको देखने को मिलेगा। और ये कैसा सब, कैसा सब्सटेंस है, हाइड्रोफिलिक सब्सटेंस जो है उसने यहाँ पे एब्जॉर्ब किया है। तो इसका मतलब क्या है, एक स्पेशल तरह का डिफ्यूजन जो कि हुआ है जब पानी जो है वो एब्जॉर्ब कर लिया गया किसी हाइड्रोफिलिक सब्सटेंस ने। हाइड्रोफिलिक मतलब जो पानी, जो जिसमें पानी ना हो, जो पानी को पसंद ना करता हो। तो देखिए कैसे हुआ। तो ये आपने रात को सोने से पहले क्या किया था, आपने कुछ, अ, जो ड्राई सीड्स थे आपने उनको पानी में भिगो दिया, और जब उसको पानी में भिगो दिया the size of the cell will increase, है ना। तो ये साइज जो इंक्रीज हुआ है, this is only called imbibition, है ना। ये क्या है, इम्बिबिशन। अब ये इम्बिबिशन जो है इसमें इम्बिबेंट कौन है, है ना, इम्बिबेंट कौन है, तो इसमें सीड जो है वो इम्बिबेंट है, क्योंकि उसी का, उसी की स्वेलिंग हमको वहाँ पे देखने को मिल रही है। अब देखिए एग्जाम्पल क्या हो गया, जो सीड्स जो है जो पूरी तरह से सूखे हुए थे वो अब पानी में भिगोने के कारण क्या हुए, इम्बाइब हो चुके हैं। दूसरा, कई बार बारिश के मौसम में हमको दरवाजे की चूं चा की आवाज़ रात के समय पे आती है, वो लकड़ी का दरवाज़ा हो तो उसमें ऐसी आवाज़ आपको आएगी, और ये आवाज़ जो आई है आपको, this is also because of this only imbibition, है ना। मतलब क्या है कि जो हवा में, जो एटमॉस्फेयर में जो पानी था, जो नमी थी, वो उस लकड़ी ने एब्जॉर्ब कर ली है, और उसको एब्जॉर्ब करने के बाद में आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको देखने को मिलेगा कि उसका साइज बढ़ जाएगा, उसका साइज फूल जाएगा, इसलिए उसको दरवाजे को लगाने में और खोलने में आपको तकलीफ होगी। ये इम्बिबिशन या फिर इम्बिबिशन या फिर शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट, ये जो है इसी के कारण हमको ये देखने को मिलेगा। एक क्वेश्चन यहाँ पे लेते हैं बच्चों रिवीजन के लिए। क्वेश्चन है, रूट प्रेशर डेवलप होता है किसके कारण, ये क्यों डेवलप हो रहा है। ऑप्शन वन जो है वो है increase in the transpiration, option two जो है एक्टिव एब्जॉर्प्शन, ऑप्शन तीन जो है, ऑप्शन सी जो है वो है low osmotic potential in the soil, या फिर ऑप्शन डी पैसिव एब्जॉर्प्शन, है ना। जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन बी। क्यों है, देखिए रूट प्रेशर जो है वो क्यों डेवलप होता है, क्योंकि जाइलम जो है वो यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन कर रहा है वेस्कुलर प्लांट्स में, है ना, वेस्कुलर बंडल है ये, तो ये सॉइल से मॉइस्चर लेके आएगा, है ना, और ऊपर की तरफ इसको पहुंचाएगा। Moisture level in the is high कहाँ पर है, सॉइल के अंदर, और रात में हम लोग देखेंगे कि ट्रांसपीरेशन जो है उसकी प्रोसेस रात को क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो root pressure is cause by the active absorption, किसके कारण होगा, active absorption of minerals.
Nutrient ion into the root xylem without transpiration to carry the ions up to the stem. They accumulate in the root xylem and the lower the water potential. Water then diffuses from the soil into the root xylem और उसी के कारण क्या होता है, ऑस्मोसिस हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा। Root pressure is caused by, uh, this accumulation of water in the xylem pushing, uh, pushing on the rigid cells. Thus the correct answer is option B. तो ये आपका बच्चों करेक्ट आंसर था।